मांदेई बढ़ाये जाने की मांग को लेकर आगनबाडी कारिकत्रियों का आंदुरन सुमवार को भी जारी रहा। कारिकत्रियों ने विकाश बहुन में नारिबाजी के शांत पर दर्शन किया। इस मौके पर आगनबाडी कार्मियों ने कहा कि बीड़े चार साल से सरकार उन्हें गुमरा कर रही है मानदे बढ़ाने को लेकर कई बार आश्वासन दिये जा चुके हैं लेकिन उन्हें आज तक इसका लाब नहीं मिल सका है उन्होंने कहा कि मुख्यों मंदरी के बागेशवर आगमन पर उनका स्वागत करने के सांसान उन्हें ग्यापन भी दिया जाएगा तो टोकर यही मानदे का है मसला यही हमारा पूरा हना चाहिए अठारा हजार इसको होना ही चाहिए जिस प्रकास हम काम करते हैं उसके बदले तो हमें कोई भी दाम नहीं मिल रहा है और हम सभी बहन अपने घर छोड कैसे बैठे हैं सरकार ने थोड़ा बहुत तो सोचना चाहिए कितने कम पैसे में अपना घर कैसे चल रहेंगे मानदे में हैं वेतन का तो हमें कोई चलो वेतन नहीं दे थोड़ा बात मान दे तो बढ़ा दे वेतन बढ़ाने में तो कितने साल लगेंगे मान दे तो थोड़ा बढ़ा दे हमें एक मजदूर के बराबर तो हमें मजदूरी दे जिससे हमारे घर का लालन पालन हो सके हमारे बच्चे तेर घरएक कोम परश्णों को अपने मिला का उसका हम अपने मानने मिलेगा उसका हमें कुछ नहीं लाब दिया गया लेकिन हमारे मेन मुद्दा मान एंगे यह जाएगा हम खुदी उड़ जाएंगे परशनों को मुख्यमंत्री जी आने वाली हैं तेर तारे को हम अबना ग्यापन देंगे और उनका स्वागत करेंगे अच्छी दरह चे अमारी मांदे अठार हजार करते हो इनको लिखित रूम में तब हम उठेंगे नहीं तो हम उठने वाली नहीं है तारे काम हम कर रहे हैं ऑ हम अभी उठ जाते हैं क्या मंद्री जी से हम मुलागत करेंगे पर्शनों उनका और उनका स्वागत भी करेंगे जो हमारे आगे को अर्श्वाशन देदो उठने वाली नहीं है अब लिखिती लेंगे हम तभी उठेंगे आज CCN News के लिए सुरेश पांडे की रिपोर्ट